सनातन संस्कृति में मनुष्य के जन्म से उसकी मृत्यु तक कुल 16 संस्कारों को महत्व दिया गया है और इन 16 संस्कारों में जो सबसे महत्वपूर्ण संस्कार बताया गया है वो है किसी भी व्यक्ति का विवाह संस्कार। ये अपने आप में अकेला एक ऐसा संस्कार है जो कि सभी धर्म, सभी संप्रदायों में समान रूप से मान्यता प्राप्त है। सभी धर्म, सभी संप्रदाय कहते हैं कि किसी भी व्यक्ति की शारीरिक आवश्यकता और उसकी सामाजिक, आर्थिक और मानसिक उन्नति के लिए विवाह अति आवश्यक है। ये एक ऐसा संस्कार है जो कि किसी भी व्यक्ति को उसके जीवन के उद्देश्यों को पूर्ण करने में सर्वाधिक सहायता प्रदान करता है। जब भी विवाह की बात आती है तो हर स्त्री पुरुष के मन में एक विचार होता है कि उसका जीवन साथी उसके अनुकूल हो, गुड लुकिंग हो, डिसेंट हो, इंटेलिजेंट हो, और इसीलिए सभी चाहते हैं कि उनको अपना जीवन साथी चुनने का स्वतंत्र अधिकार हो। और इसलिए आज के समय में लव मैरिज बहुत तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। हर टीनेजर के मन में एक प्रश्न होता है, क्या उनकी कुंडली में लव मैरिज का योग है, क्या उनका प्रेम विवाह होगा, क्या वे जिसको पसंद करते हैं उनके साथ उनका विवाह होगा। तो आज की इस वीडियो में हम लव मैरिज के योगों के ऊपर ही बात करने वाले हैं। बात करने वाले हैं कुछ ऐसे योगों के बारे में जो कि आप कुंडली में देखकर एक मिनट में कह सकते हैं कि हाँ, आपकी कुंडली में लव मैरिज का योग है और आपकी लव मैरिज होगी। सबसे पहले बात कर लेते हैं उन कुछ बेसिक योगों की जो कि कुंडली में मिलने पर किसी भी स्त्री या पुरुष की लव मैरिज को प्रिडिक्ट किया जा सकता है, और फिर हम एक कुंडली पर उन योगों को अप्लाई करके देखेंगे। तो सबसे पहला तो एक बेसिक फॉर्मूला है, एक रूल है, एक थंब रूल की तरह आप कह सकते हैं जो कि लव मैरिज वाले horoscope में पाया जाता है, वो है कुंडली के पंचम और सप्तम भाव के स्वामियों का आपस में संबंध। कुंडली का सप्तम भाव विवाह का भाव होता है और पंचम भाव प्रेम का भाव होता है। जब पंचम और सप्तम भाव के स्वामी कुंडली में किसी भी तरह से रिलेशन बनाते हैं, पंचम और सप्तम भाव आपस में किसी भी तरह से रिलेशन बनाए, चाहे वो युति से, चाहे वो दृष्टि से, चाहे वो परिवर्तन से, किसी भी तरह से अगर कुंडली में पंचम और सप्तम भाव का संबंध मिलता है तो आप कह सकते हैं कि आपकी कुंडली में प्रेम विवाह का योग है। दूसरा, अगर सप्तम भाव का संबंध चतुर्थ भाव से बनता है तो भी कुंडली में प्रेम विवाह का योग बनता है। इसके बाद अगर कुंडली में शुक्र और चंद्र आपस में किसी भी तरह से संबंध बनाते हैं, चाहे वो युति से, चाहे वो दृष्टि से, चाहे वो परिवर्तन से, किसी भी तरह से अगर कुंडली में शुक्र चंद्र संबंध बनाते हैं तो यहाँ पर भी प्रेम विवाह का योग बनता है। कुंडली में शुक्र और राहु अगर किसी भी तरह से संबंध बनाते हैं तो कुंडली में प्रेम विवाह के योग बनते हैं। कुंडली में मंगल और राहु अगर किसी भी तरह से संबंध बनाते हैं तो कुंडली में प्रेम विवाह के योग बनते हैं। कुंडली में मंगल और शुक्र अगर आपस में संबंध बनाए तो भी कहा जा सकता है कि इस व्यक्ति की कुंडली में, इस लड़के या इस लड़की की कुंडली में प्रेम विवाह का योग है। ये कुछ बेसिक योग है जो कि कुंडली में मिलने पर आप प्रेम विवाह प्रेडिक्ट कर सकते हैं। अब आप ये जो कुंडली देख रहे हैं, आप देखेंगे इस कुंडली में पंचम भाव का स्वामी चंद्र है और सप्तम भाव का स्वामी बुध है, जो कि इस कुंडली के व्यय भाव में, बारह भाव में युति करते हैं। तो विवाह और प्रेम दोनों के स्वामी जब आपस में युति करते हैं तो सबसे पहले तो आप इस कुंडली में कह सकते हैं कि इस कुंडली में प्रेम विवाह का योग है। ये एक फीमेल horoscope है जिन्होंने कि प्रेम विवाह किया है। उसके बाद मैं हमेशा कहता हूं कि केवल एक योग से आप किसी भी व्यक्ति की लाइफ को प्रिडिक्ट नहीं कर सकते। अगर कुंडली में किसी घटना के एक से अधिक योग है तो ही आप श्योर हो सकते हैं। तो मैंने आपको पहला योग बताया था कि कुंडली में अगर पंचम और सप्तम भाव के स्वामी संबंध बनाते हैं, पंचम और सप्तम भाव संबंध बनाता है तो प्रेम विवाह का योग बनता है। दूसरा मैंने आपसे कहा था कि चार और सात का योग भी प्रेम विवाह को दर्शाता है। तो आप देखेंगे इस कुंडली में चतुर्थेश और सप्तमेश दोनों ही बुध है, तो यहां पर चार सात और पांच सात दोनों के ही योग बन जाते हैं जो कि प्रेम विवाह को इंडिकेट करते हैं। उसके बाद मैंने आपसे कहा कि कुंडली में शुक्र राहु का संबंध हो तो प्रेम विवाह के योग बनते हैं, मंगल राहु का संबंध हो तो प्रेम विवाह के योग बनते हैं। इस कुंडली के द्वितीय भाव में अगर आप देखेंगे तो शुक्र और राहु युति से बैठे हैं। जब शुक्र और राहु यहाँ पर युति से बैठे हैं तो यहाँ पर भी प्रेम विवाह का योग बनता है। उसके बाद आप देखेंगे मंगल, जो कि किसी भी स्त्री की कुंडली में उसके पति का <coughs> कारक ग्रह है, उसके त्रिकोण में मंगल से अगर पंच <coughs> मंगल से अगर आप पंचम भाव देखेंगे तो मंगल से पंचम भाव में राहु बैठा है, तो यहाँ पर मंगल और राहु का संबंध भी बन जाता है। शुक्र राहु का संबंध, मंगल राहु का संबंध, दोनों ही संबंध बन जाते हैं, जो कि एक बार फिर से इस horoscope में प्रेम विवाह के योगों को स्ट्रांग करता है। और उसके साथ साथ आप देखेंगे मंगल के त्रिकोण में ही शुक्र बैठा है, मंगल के त्रिकोण में शुक्र के बैठने से nadi jyotish के नियमों के अनुसार मंगल और शुक्र का संबंध भी बन जाता है। तो ऐसे में यहाँ पर एक बार फिर से prem vivah ke yog बन जाते हैं। तो इस तरह से आप देखेंगे इस कुंडली में कई सारे योग हैं जो कि प्रेम विवाह को दिखाते हैं और इसलिए इनकी लव मैरिज हुई। अब प्रश्न आता है कि ठीक है, कुंडली में लव मैरिज का योग है, किंतु लव मैरिज होने के बाद शादी सक्सेसफुल होगी या नहीं होगी, किसी तरह की चीटिंग तो नहीं होगी? क्योंकि आज के समय में होता है कि लोग प्रेम कर लेते हैं और प्रेम करने के बाद विवाह भी हो जाता है, फिर पता चलता है कि हम तो एक गलत व्यक्ति से विवाह कर चुके हैं। प्रेम कर लेते हैं, उसके बाद फैमिलीज़ नहीं मानती तो घर से भागकर या घर वालों की मर्जी के खिलाफ शादी करनी पड़ती है। तो इन सब के क्या योग होते हैं, आने वाली वीडियोस में मैं ये सारे योग आपके साथ शेयर करने वाला हूं। तो जुड़ेगा astro-sutra के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।